नमस्कार बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, चौथी इकाई, कविता क्रमांक दो, मेरी खुशियाँ। यह कविता सिद्धांत दीपक इन्होंने लिखी है। तो बच्चों, पहले मैं आपको यह कविता पढ़ के सुनाती हूँ, फिर उसके बारे बात उसके बारे में वो क्या क्या दिया है, उसका संदेश क्या है, वो बताती हूँ। तो बच्चों, यह एक गीत है, इसे पढ़ना है, गाना है और बताना है। बच्चों, इस गीत को जैसे कि मैंने बोला सिद्धांत दीप, दीपक जी ने लिखा है। तो चलो बच्चों, पहले मैं इस गीत को पढ़ाती हूँ, सुनाती हूँ, आप भी इसे ज़रूर पढ़ें। कविता क्रमांक दो, मेरी खुशियाँ। माता पिता में बसती खुशियाँ, जो मेरे जीवन का आधार, जिसने यह संसार दिखाया, नमन है उनको बारंबार। पहली सीख माँ से पाई, पिता से पाया पहला प्यार, माता पिता दोनों ने मिलकर जीवन में भरे रंग हजार। माँ ने मुझको प्राण पिलाकर अपने तन को सुखाया है, अपनी नींद खोकर उसने सारी खुशियों को लुटाया है। बचपन में मुझको अपने हाथों से खाना खिलाया है, पिता ने निर्जर जल बनकर मेरे जीवन को हर्षाया है। जिसके सिर पर बड़ों का साया बना रहे जीवन में, जीते वही है सुखमय जीवन, खुशहाली होती उसके मन में। तो बच्चों, मैंने यह पढ़ कविता जो यह जो गीत है मैंने पढ़ के सुनाई है। अभी मैं आपको यह गीत का अर्थ समझाती हूँ। कवि ने इस गीत में हम लोगों को बताया है कि माता पिता का महत्व क्या है। इस सुंदर सी गीत में हम लोग को यहाँ पे बताया गया है। तो पहला है हमारा पैराग्राफ, माता पिता में बसती खुशियाँ, जो मेरे जीवन का आधार, जिसने यह संसार दिखाया, नमन है उनको बारंबार। यानी कि यह हमारा जो जीवन है, क्या है, जो हमारा जीवन है वो किनसे मिलता है हम लोगों को? मा, माता पिता। माता पिता माता पिता यानी हमारे मम्मी पापा। यह हमारी खुशियाँ है, यानी हमारी जो खुशियाँ है हमारे माता पिता के साथ ही होती है। यह हमारा जो जीवन है वो जीवन का आधार होते हैं। उन्होंने हमें यह संसार दिखाया है। इस संसार की पहचान जो हम लोगों को है वो वो किनसे मिली है हम लोगों को? वो उन्होंने करवा के दी है। इसलिए उन्हें हमें बारंबार नमन करना चाहिए, उनके सामने सर झुकाना चाहिए। तो बच्चों, यह है हमारा पहला पैराग्राफ का अर्थ। तो आपको समझ में आया ना? उसके बाद है, पहली सीख माँ से पाई, पिता से पाया पहला प्यार, माता पिता दोनों ने मिलकर जीवन में भरे रंग हजार। यानी कि ये बच्चों क्या है, देखो बच्चों, अभी हमें जो जीवन की सीख मिलती है, यानी पहला, पहली जो हमारी सीख है, वो हम लोगों को कहाँ से मिलती है? माता पिता से मिलती है। किससे मिलती है बच्चों? माता पिता से मिलती है। हमारी माँ, यानी हमारे जो पहला गुरु होता है, वो कौन है? हमारी माँ है। पहला गुरु हमारा, हमारी माँ होती है। पिता से भी हमें पहला प्यार मिलता है। पिता हमारे लिए बहुत मेहनत करते हैं। माता पिता दोनों मिलकर हमारे जीवन में नए नए रंग भरते हैं, रंग बिरंगी रंग भरते हैं। ऐसे बहुत सारे रंग भरकर हमारी खुशियाँ यानी कि दोगुनी करते हैं। बट मम्मी जो रहती है, माता जो रहती है, वो घर का सब काम करके हम लोग को खाना, हम लोग का जो सामान, हम लोग की पढ़ाई सब देखती है। और पिताजी बाहर ऑफिस जा, जाकर या फिर कुछ काम कर कर पैसा जो मिलता है कमा कर हम लोग को जो हमारे ज़रूरतमंद चीज़ है वो हम लोग को देती है। बच्चों को कभी भी दुखी नहीं करते हैं। दोनों माता पिता बच्चों की बहुत सहायता करते हैं। उसके बाद है, माँ ने मुझको प्राण पिलाकर अपने तन को सुखाया है, अपनी नींद खोकर उसने सारी खुशियों को लुटाया है। यानी कि बच्चों क्या है, माँ सभी की माँ बहुत अच्छी होती है। हमारी आपकी यह जो माँ होती है, यह ममता का सागर होती है। माँ अपने प्राण सुखाकर जो हम हमारे पे जो जान लुटाती है, वो उनकी ममता होती है। क्या होता है वो ममता का सागर होती है। वो खुद जो अपना प्राण मुसीबत में डाल के जो उसका तन सुखाती है, यानी खुद शरीर सुखाती है, वह नींद की भी परवाह नहीं करती है, बिल्कुल परवाह नहीं करती है। उनको पहले क्या है कि अपने बच्चों की खुशियाँ, फिर उसके बाद में जो है माता पिता यानी घर की खुशियाँ होती है, वह उनकी खुशियाँ, पहले उनके बच्चे हैं, वो सब अपना जो है जीवन वो बच्चों पे लुटाती है। उनका अगर हम हंसते हैं तो वो भी हंसती है, अगर हम खुश होते हैं तो बहुत खुश होते हैं, अगर हम रूस रूठ जाते हैं रूठ जाते हैं तो माँ को भी बहुत बुरा लगता है, वो भी नाराज़ हो जाती है। तो बच्चों, आप लोगों को पता ही है अपनी माँ हमारे से हमसे कितना प्यार करती है। उसके बाद है, बचपन में मुझको अपने हाथों से खाना खिलाया है, पिता ने निर्जर जल बनकर मेरे जीवन को हर्षाया है। यानी कि क्या, देखिए बच्चों, जो हमारा बचपन है, वो बचपन हम लोगों को कहाँ से मिलता है? आप लोगों को पता है हमारा जो बचपन रहता है बहुत अच्छा होता है। वो हम लोग अगर बड़े होते हैं तो वो बचपन हम लोग को याद आता है कि हम लोग का बचपन कितना अच्छा था। बचपन में हमारे माँ बाप जो होते हैं वो अपने बच्चों का जो सपना है वो बन जाते हैं। बचपन में हमारी जो पिता रहते या माँ माँ रहते अपने हाथों से हमें खाना खिलाते हैं और हमारे जो पिता है क्या करते हैं वो निर्जर जल, यानी झरने का पानी बहुत जैसे बहता है ना, बहते रहता है ना, उसी तरह से वह हमें प्यार करते हैं। यानी कि दोनों माता पिता दोनों का हम लोगों से बहुत प्यार मिलता है। जो हमारी माता जी रहती है, वो हम लोगों को क्या करती है, बचपन में खाना खिलाती थी और अभी हम लोग खुद से खाते हैं, लेकिन फिर भी अगर वो अपने हाथों से खिलाती है तो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है ना बच्चों। तो वैसे ही पिताजी जो है वो निर्जर जल बनकर, यानी कि क्या जो झरने का पानी रहता है, निर्जर जल, जो झरने का पानी रहता है वो बहुत बहता, जैसे ही बहता रहता है, उसी तरह से पिताजी जो है वो हम लोगों से प्यार करते हैं और हमारे जीवन में बहुत ही आनंद दिलाते हैं। उसे उसी तरह जैसे कि माँ हम लोगों को प्यार करती है, उसी तरह पिताजी भी हम लोगों से बहुत प्यार करते हैं और पूरे परिवार को दोनों माताजी और पिताजी दोनों संभालते हैं, बच्चों को भी और पूरे घर को भी। जिसके सिर पर बड़ों का साया बना रहा जीवन में, जीते वही है सुखमय जीवन, खुशहाली होती उसके मन में। यानी कि क्या बच्चों, जिनके सिर पर यानी जिनके घर में बड़े लोग होते हैं, माता पिता का साया उनके ऊपर हमेशा रहता है, उनका जीवन बहुत ही भाग्यशाली होता है। उनका जो जीवन है वह सुखमय जीवन होता है बच्चों। हमेशा उनके घर में खुशहाली होती है, उनका मन तन खुशी से भर जाता है। इसलिए माता पिता रहना बहुत भाग्यशाली माना जाता है। तो अगर हम बड़े भी हो जाते हैं तो फिर भी हम लोगों को माता पिता और दादा दादी जो भी है, चाचा चाची, उनका सम्मान करना चाहिए। हम लोगों को माता पिता को अलग नहीं करना चाहिए। उनको आखिरी सांस तक, मरते दम तक हम लोगों को क्या करने का है, उनको हमारे साथ रखने का है। वो कैसे भी हो, गुस्सा करे, प्यार करे, जैसे भी हो, उनको उसी स्वभाव से हम लोगों को स्वीकारने का है। तो समझ में आया यह बहुत अच्छा सुंदर कविता। धन्यवाद।